बच्पन में वो कहानी सुनी थी न? एक था राजा, एक थी रानी? इस कहानी में सिर्फ एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बहुतों की, कई लोगों की महनत जोड़ी थी. इस कहानी के पातर हैं वो सब जो एक कहानी बनाते हैं तो आईए दिखते हैं एक कहानी कैसे बनती है अपनी लिखाई से ये कला अपनी दिखलाता है जो बंदूक नहीं श्याही का इत्र जाना जाता है शब्दों से बनी भौग दुनिया का वही तो राइटर कहलाता है ये जादू कर है जादू हमारे आँखों में फैलाती है हर बार इसकी आँखों में एक नई चमकसी है नीरस सी जिन्दगी में कई रंग भर जाता है हर एक चित्र को लेंस पे दिखाता है भूल गया शायद सारी दुनिया अपने कामरे को ही दोस्त कहलाता है कलाकार कहलाता है खुद को भूल के कुछ और बन जाता है ये कौन है ये कहां से आया है कोई नहीं जानता बस ये खुद को हर बार कलाकार कहलाता है गजब देश की अजब हैवानी इस राजा की सुरीली कहानी धगधग धड़काता दिल को वो हर सुर्पे एक नई कहानी हर बार एक नई कहानी हर बार एक नया किसा और फिर इसकी काटा पीटी में एक नई सी दुनिया इस इस यंत्र में ही इसकी दुनिया कहीं छुपसी है इस इंत्र में ही इसकी दुनिया कहीं रुखसी है अब साथ यार में मेल होगा जादू के इस बकसे में अजब सा कोई खेल होगा हुनर से अपने बनाव पहचा देख जिसे सब हो है रान नाम फैला जैसे फैला आस्माई 1st September 2018 Biscope